Friends, most welcome learning market with Kohinoor trader. दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि किस तरह से हम अपने लॉस को कम कर सकते हैं, किस तरह से हम अपने रिस्क मैनेजमेंट को कम कर सकते हैं। दोस्तों, आपको सभी टीचर ये सिखाते होंगे कि आपको बड़ा प्रॉफिट कैसे होगा और सेटअप के माध्यम से जो है आपको किस तरह से आप करोड़पति बन सकते हैं या लखपति बन सकते हैं, लेकिन मैं आपको केवल ये सिखाऊंगा कि आपको किस तरह से लॉस लेना है। अगर आप लॉस लेना सीख गए, अपना रिस्क मैनेजमेंट करना सीख गए, तो आप कभी भी एक लॉस मेकिंग ऑप्शन बायर नहीं बन सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन प्रीमियम का चार्ट है। ऑप्शन प्रीमियम के चार्ट पे हम सीखेंगे कि आज किस तरह से फ्राइडे को मार्केट केवल 30 मिनट trending था और बाकी 5 घंटे 15 मिनट क्या था, साइडवेज था। तो दोस्तों, ज़्यादातर जो ऑप्शन बायर होते हैं वो फ्राइडे को अपने पैसे को लॉस कर देते हैं। क्यों लॉस करते हैं? क्योंकि फ्राइडे को चाहे आपका बैंक निफ्टी हो, चाहे निफ्टी हो या फिन निफ्टी हो, वहाँ पे क्या होता है, टाइम डीके होता है। मार्केट उतनी तेज़ी से अगर ऊपर नहीं जा रहा है तो आप चाहे कॉल बाई करें, चाहे पुट बाई करें या दोनों बाई करके रखेंगे तब भी आपका लॉस होगा। ठीक है, तो आज हम सीखेंगे कि हम किस तरह से अपने लॉस को कम कर सकते हैं या अपने रिस्क को जो है मैनेज कर सकते हैं। हमारा सेटअप क्या है? हमारा सेटअप ये है कि जब भी हमारा सेटअप बनेगा हमें तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है निफ्टी और फिन निफ्टी में। बैंक निफ्टी में हमें छः पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है। जो स्ट्राइक प्राइस है वो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से स्ट्राइक प्राइस को चुनना है। जब मार्केट trending होगा तभी आपको जो है एंट्री करनी है। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो ऑप्शन बायर को जब मार्केट trending होगा तभी एंट्री करनी है। अगर आप बिना trending मार्केट में आप एंट्री करेंगे, चाहे आप कॉल बाई करें, चाहे पुट बाई करें या दोनों बाई करेंगे, तो दोनों में आपका जो है लॉस होगा। तो आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे कि किस तरह से हम जो है sidewage market को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और किस तरह से हम एक trending मार्केट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तीन पॉइंट की स्टॉप लॉस के साथ निफ्टी और फिन निफ्टी में ट्रेड कर लेना है, बैंक निफ्टी में छः पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड लेना है। तो अब आइए देखते हैं, ये हमारा चार्ट है फिन निफ्टी 19,900 का पीई का चार्ट है, ठीक। और जो स्ट्राइक प्राइस है अभी वो 20 की चल रही है। तो जब ये मार्केट ओपन हुआ था तो कितने के आसपास था? 50 के पास था। अगर आप दोस्तों निफ्टी और फिन निफ्टी में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको कौन सी स्ट्राइक प्राइस चुननी है? 25 से लेके या 20 से लेके आपको 50 की स्ट्राइक प्राइस को चुनना है। बैंक निफ्टी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, नॉर्मल डे में आपको क्या करना है, 50 से 70 के बीच की जो स्ट्राइक प्राइस है इसको चुनना है। और एक्सपायरी डे में आपको क्या करना है, बैंक निफ्टी में 30 से लेके 50-60 के बीच में जो स्ट्राइक प्राइस रहेगी उसी को चुनना है। तो इस तरह से निफ्टी में या फिर निफ्टी में जो एक्सपायरी डे है वहाँ पे आपको कितनी स्ट्राइक प्राइस चुननी है, 15 से लेके 30 के बीच में जो स्ट्राइक प्राइस होगी उसी को आपको चुनना है निफ्टी और फिन निफ्टी में एक्सपायरी डे पे। अन्य डे पे आपको क्या करना है, अन्य डे पे आपको करना है 25 से लेके 40 के बीच में या 50 के बीच में जो स्ट्राइक प्राइस होगी उसी को आपको चुन लेना है। मार्केट जैसे ही ओपन होती है आपको अपनी स्ट्राइक प्राइस लगा लेनी है कि जैसे कि यहाँ पे हमने क्या स्ट्राइक प्राइस लगाया था आपको दिखाते हैं। हमने जो है फ्राइडे में फिन निफ्टी में ट्रेड लिया था तो फिन निफ्टी की दो स्ट्राइक प्राइस उन्नीस हज़ार नौ की पीई और उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास की पीई लगाया था। और इससे हमने अपने टेलीग्राम में चैनल में भी मैसेज किया था कि आप लोग जो है इस स्ट्राइक प्राइस पे को यूज़ कर सकते हैं। फिन निफ्टी का जो हमने कॉल लगाया था बीस हज़ार तीन सौ की कॉल लगाया था और फिन निफ्टी की जो कॉल लगाया था बीस हज़ार तीन सौ पचास की कॉल लगाया था, जिसमें हम लोगों ने ट्रेड लिया था और हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला था। तो अभी हम चलेंगे देखेंगे फिन निफ्टी। तो अब ये दोस्तों हम देखते हैं कि फिन निफ्टी 19,900 की पी में हमें किस तरह से ट्रेड मिला था कि नहीं मिला था, ठीक है। तो दोस्तों मैं पहले से आपको बता देना चाहता हूँ कि फ्राइडे का मार्केट केवल 30 मिनट trending था, बाकी पाँच घंटे पंद्रह मिनट साइडवेज था। यानी कि अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो 30 मिनट में ही मार्केट ने आपको टारगेट दिया था। बाकी टाइम अगर आप चाहे कॉल बाई किए होंगे, चाहे पुट बाई किए होंगे, या कॉल और पुट दोनों बाई करके बैठे होंगे तो आपका लॉस होगा दोनों में, क्योंकि टाइम डीके के कारण ऑप्शन सेलर को प्रॉफिट होता है, टाइम डीके का लाभ उनको ऑप्शन सेलर को मिलता है। तो अब आइए देखते हैं कि हमें ट्रेड कब मिला था। अब हमारी मार्केट ओपन होती है नौ बज के पंद्रह मिनट पे, तो हमारा जो दो मिनट का कैंडल है या एक मिनट के टाइम फ्रेम पे हम कब तक यूज करेंगे इसी सेटअप सेटअप का, नौ बज के बीस मिनट से लेकर दस बज के तीस मिनट तक हम वन मिनट टाइम फ्रेम पे करेंगे। उसके बाद हम दो मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे। तो ठीक है, तो हमारा ये सेटअप है Kohinoor art of option premium chart का सेटअप है। इस सेटअप की फुल वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। अब नौ बज के पंद्रह मिनट को मार्केट ओपन होती है तो मार्केट हमारी moving average के नीचे रहती है। कैंडल के हाई को हमें मार्क करना है, लो को मार्क करना है। और कैंडल यहाँ पे क्या करती है, मार्केट की प्राइस हमारे टू मिनट के टाइम फ्रेम की कैंडल को नीचे ब्रेक कर देती है और पूरा डे मार्केट क्या होगा, जब तक कोई कैंडल दोस्तों ये हमारी जो moving average है ब्लैक कलर की लाइन है, इसके ऊपर कोई एक ग्रीन कैंडल नहीं बनती, ग्रीन कैंडल के बाद कोई रेड कैंडल नहीं बनती है और रेड कैंडल का हाई जब तक नहीं ब्रेक होगा तब तक आपको ट्रेड नहीं लेना है, ठीक। केवल एक सिंपल सा रूल है। मैं आपको ये सिखाऊंगा कि किस तरह से अपने लॉस को कम करना है। केवल तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस मार्केट को देना है, बाकी प्रॉफिट मार्केट आपको देगी, सेटअप आपको देगा, ठीक। तो यहाँ पे हमारा कोई सेटअप बना नहीं और उसके बाद फिर से क्या हो गया, यहाँ पे बज के ग्यारह बजे तक भी कोई सेटअप नहीं बना। अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे जैसा हमारा हम बाई कब करेंगे, जब कोई भी कैंडल मार्केट की प्राइस बारह बज के तेरह मिनट पे पुट साइड में उन्नीस हज़ार नौ सौ की जो हमारी पी है फिन निफ्टी की, वहाँ पे क्या हुआ कि बारह बज के तेरह मिनट पे एक कैंडल ने हमारी moving average के ऊपर क्लोजिंग दिया। हमारा दोनों Super Trend ग्रीन है और हमारा एमसीडी भी क्या है, एमसीडी भी जीरो लाइन के ऊपर नहीं है, तो आपको जो है एक फास्ट मोमेंटम नहीं मिलेगा। ये सारी चीज़ें आपको मैं बाद में सिखाऊंगा। अभी हमारा ये सेटअप बन गया, ठीक। सेटअप बन गया तो हमें क्या करना है, जब भी सेटअप बनता है आपको ये रेड कैंडल मिला, आपको क्या करना है, सिंपली रेड कैंडल का हाई मार्क कर लेना है। रेड कैंडल का हमने हाई मार्क किया और हमें यहाँ से 28 पे हमें बाई करना है ऊपर, तो हमें हमारा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा 25 का, ठीक। 25 का हमारा ये स्टॉप लॉस हो जाएगा और हमारा टारगेट क्या है, यहाँ से हमें 10 पॉइंट टारगेट अपसाइड में करना है। 28 है, 28 है, तो 38 हमारा टारगेट होगा, ठीक। ये हमारा टारगेट क्या हो गया 38 का।
अब दोस्तों आपको ये बता देते हैं कि ट्रेड कैसे लेना है। जैसे ही कोई भी कैंडल हमारी 28 के ऊपर जाएगी, हमारा ये सेटअप बन गया, ठीक है, सेटअप बन गया, इस अप लाइन को हटा देते हैं। अब दोस्तों जैसे ही हमारा सेटअप बनेगा, ठीक है, सेटअप बनने के बाद हमें रेड कैंडल मिला, हमने इसको मार्क कर लिया। अब हमें बाई कब करना है, जब भी कोई कैंडल हमारी इस नीली लाइन के ऊपर जाती है तो हम बाई कर लेंगे, हमारा तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया। टेन पॉइंट का हमारा टारगेट है। यहाँ से जब भी मार्केट ऊपर जाएगी तो हमें क्या करना है, अगर हमें वेट करना है, अगर इसके बीच में यानी कि हमारा वन मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम ट्रेड कर रहे हैं या दो मिनट के टाइम फ्रेम पे ट्रेड ले रहे हैं, तो यहाँ पे ट्वेंटी एट के ऊपर हमने बाई किया इस और टेन पॉइंट के बीच में कोई भी रेड कैंडल नहीं बननी चाहिए। अगर कोई भी रेड कैंडल बनती है तो हमें क्या करना है, रेड कैंडल के लो के नीचे हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देंगे, जो कि हम आगे देखेंगे। और उसके बाद क्या करना है हमें, हमारे ये जो टेन पॉइंट है अगर इसके ऊपर कोई भी ग्रीन कैंडल क्लोजिंग देती है, ग्रीन कैंडल के बाद कोई भी रेड कैंडल बनता है, रेड कैंडल के लो के नीचे अपने स्टॉप लॉस को हम ट्रेल कर देंगे। फिर हम बड़े प्रॉफिट के लिए बैठेंगे, हमें 20 point, 100 point, 200 point, 300 point market देके जाएगा, जितना देगा सेटअप के अनुसार हम प्रॉफिट लेंगे। लेकिन हमें क्या करना है, अगर 10 पॉइंट के आसपास कोई भी रेड कैंडल बनती है तो वहाँ से हम एग्जिट कर देंगे, अपना 10 पॉइंट लेके हम एग्जिट कर देंगे। तो ये था हमारा एंट्री, तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस और हमारा क्या होगा, टारगेट क्या होगा, टेन पॉइंट का टारगेट रहेगा। तो यहाँ पे मार्केट कोई भी सेटअप बनाती नहीं है और उसके बाद हमें कोई सेटअप मिलता नहीं है और ट्रेड भी नहीं मिलता। फिर से एक मार्केट यहाँ पे एक बज के सात मिनट पे क्या होता है, फिर से मार्केट एक ग्रीन कैंडल क्लोजिंग देती है। तो हमें क्या करना है, इसी ग्रीन कैंडल के हाई को मार्क करना है, नीचे तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है, अप साइड में हमें टेन पॉइंट का टारगेट लगा देना है। फिर यहाँ पे भी हमें टारगेट नहीं मिलता है। उसके बाद फिर से मार्केट ये ग्रीन कैंडल बनाती है, ग्रीन कैंडल के बाद ये रेड कैंडल बनता है, रेड कैंडल के बाद अब ये पीछे की लाइन हमें क्या करना है, डिलीट कर देना है, ठीक। तो मार्केट ने क्या बनाया, फिर से बनाया सेटअप दो बज के सात मिनट सेटअप बनेगा। सेटअप के अनुसार आपको क्या करना है, ट्रेड लेना है। सेटअप हमारा ये फिर से बना, ग्रीन कैंडल गया, उसके बाद हमें ये रेड कैंडल बनी, रेड कैंडल के हाई के ऊपर हमें बाई करना है, यानी कि ट्वेंटी थ्री के ऊपर बाई करना है, ट्वेंटी का हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक। तो अब इसके बाद हमें वेट करना है कि कोई भी कैंडल क्लोजिंग कब देती है। यहाँ पे ये कैंडल गई, यहाँ पे ये कैंडल ने क्लोजिंग दिया आप साइड में, आप यहाँ पे बाई करेंगे, ठीक। यहाँ पे मार्केट दो बज के पैंतीस मिनट पर trending होती है, ठीक है, कैंडल यहाँ पे जाती है, उसके बाद एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, चार कैंडल में मार्केट कहाँ तक जाती है, ट्वेंटी सेवन तक जाती है, ठीक। अभी ये हमारा टेन पॉइंट का टारगेट अचीव नहीं हुआ और उसके बीच में ही रेड कैंडल बन गई। दोस्तों कॉपी और पेन लेके लिख लीजिए, जब मार्केट हमारे सेटअप बनता है, सेटअप के बाद हमें ब्रेकआउट मिलता है, तो ब्रेकआउट मिलने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिल मिल रहा है तो यहाँ कहीं पे भी बीच में एक कोई भी रेड कैंडल नहीं होनी चाहिए। यानी कि अगर मार्केट को आपको बड़ा प्रॉफिट देना होगा तो मार्केट ने जो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल ये बनाया है, ये तीन कैंडल में मार्केट यहाँ पहुँच जाती है, ठीक है, आपके टेन पॉइंट को कवर कर देती है, उसके ऊपर निकल जाती है। लेकिन अगर मार्केट ऊपर नहीं जा रही है, टेन पॉइंट से पहले ही कोई अगर रेड कैंडल बन रहा है, तो हमें क्या करना है, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके इसी रेड कैंडल के नीचे लगा देना है, ठीक। ये रेड कैंडल के नीचे अपने स्टॉप लॉस को हमने ट्रेल करके लगा दिया है। अब यहाँ पे कैंडल कितनी क्लोजिंग दे दी, one candle, two candle, three candle ने टू मिनट के टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग दे दिया है। तो आपको क्या करना है, आपका जो स्टॉप लॉस ट्वेंटी का था आपको नेट टू नेट में लाके ट्रेल कर लेना है। एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल के बाद अपने स्टॉप लॉस को आपको ट्रेल करके नेट टू नेट में लाना है। तीन कैंडल अगर मार्केट ने आपने जहाँ पे बाई किया है उसके ऊपर तीन कैंडल मार्केट क्लोजिंग देती है तो उसके बाद आपको लॉस नहीं लेना है, या तो नेट टू नेट में निकलना है या फिर आपको जो है एक दो पॉइंट जो भी मिलेगा, जब भी रेड कैंडल बनेगा, रेड कैंडल का लो ब्रेक होगा तो आपको एग्जिट करना है। यानी कि रेड कैंडल बना, रेड कैंडल यानी ट्वेंटी फोर है तो यहाँ पे आप ट्वेंटी फोर के आसपास निकल सकते हैं। आपको ये वेट नहीं करना है कि मार्केट ट्वेंटी थ्री के पास आएगा तो हमें निकलना है। रेड कैंडल बना, रेड कैंडल के नीचे बना, यहाँ पे हम क्या हुए, नेट टू नेट में एग्जिट हुए, ना हमें लॉस हुआ, हमारा केवल ब्रोकरेज चार्ज गया, नेट टू नेट में हम यहाँ पे ले लिए, ये हमारा एक स्टॉप लॉस गया नेट टू नेट का, ठीक। अब उसके बाद हमने देखा, यानी कि पुट साइड में आपने देखा दोस्तों केवल मार्केट कितनी मिनट trending थी, टेन मिनट trending थी और पूरा पुट साइड का ट्रेड क्या गया, साइडवेज गया। यानी कि यहाँ से आप पूरा देखिए सारा दिन क्या था, मार्केट साइडवेज था पुट साइड में, कोई भी सेट दो बार तीन बार सेटअप बना, दो बार हमें कोई भी ब्रेकआउट नहीं मिला और एक बार ब्रेकआउट मिला तो वहाँ पे हमें नेट टू नेट में निकलना पड़ा। नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके तीन बज के तीस मिनट तक फुल डे मार्केट साइडवेज थी। पुट साइड में केवल हमें टेन मिनट का trending मार्केट मिला। तो कॉपी और पेन लेके लिख लीजिए, ये सेटअप इतना अच्छा है आपको कि आपको trending मार्केट में ही ट्रेंड पकड़ाएगा, ठीक है। अब आइए देखते हैं कि कॉल साइड में हमें कितने मिनट का trending मार्केट मिला था और कितनी देर मार्केट साइडवेज था। दोस्तों अब ये हमारा कॉल साइड का सेटअप है। यहाँ पे हम देखते हैं कि हमें किस तरह से ट्रेड मिला था। तो जो हमारा कॉल साइड में हम लोगों ने ट्रेड लिया था वो लिया था फिन निफ्टी बीस हज़ार तीन सौ पचास की सी में। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि हमें किस तरह से मिला था ट्रेड। तो पहले मार्केट ओपन होती है तो उसके बाद क्या होता है, मार्केट साइडवेज हो जाती है, ठीक है। तो पहली कैंडल का हमें क्या करना है, पहली कैंडल का हम हाई मार्क कर लेंगे, लो मार्क कर लेंगे। तो जब भी इसका हाई ब्रेक होगा तब हमें क्या मिलेगा, एक ट्रेड अपसाइड का मिलेगा। यानी कि आपको क्या करना है, अगर आप option trading कर रहे हैं तो आपको तीन चार्ट लगाने बहुत ज़रूरी हैं। इंडेक्स का चार्ट होना चाहिए आपका बीच में, आपका एक साइड में कॉल का चार्ट होना चाहिए, एक साइड में पुट का चार्ट होना चाहिए। तो इससे आप समझेंगे कि किस तरह का ट्रेड बन रहा है सेटअप के साथ में। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट क्या करती है, थर्टी सिक्स इसका क्या है हाई, यानी कि अगर मार्केट थर्टी सिक्स को कॉल साइड में ब्रेक करेगी तो हमें एक कॉल साइड का ट्रेड देखने को मिलता। अगर पुट साइड का भी सेटअप हमें इस तरह से लगा लेना है, अगर पुट साइड का हाई ब्रेक होता वन मिनट के टाइम फ्रेम पे या टू मिनट के टाइम फ्रेम पे तो पुट साइड का ट्रेड हमें देखने को मिलता। तो यहाँ पे क्या होता है, मार्केट ने क्या किया, हमारा सेटअप बनाया कितने बजे, लगभग नौ बज के तीस मिनट पे, ठीक। नौ बज के तीस मिनट पे मार्केट ने क्या किया, ये सेटअप बनाया। तो ये पीछे की लाइन को हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं तो आपको पता चलेगा कि कैसे सेटअप बना, ठीक है।
तो ये हमारा कैंडल हमें ट्रेड कब लेना है, जब भी कोई हमारा दोनों Super Trend क्या होगा, ग्रीन होगा, हमारा क्या होगा, moving average के ऊपर मार्केट की प्राइस एक कैंडल क्लोजिंग देगी। कैंडल क्लोजिंग के बाद हमें कोई भी रेड कैंडल मिलता है और हमें वहाँ पे क्या देखना है, हमारा एमसीडी भी क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए और जीरो लाइन के हमारे ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एमसीडी क्या है, एमसीडी हमारा जीरो लाइन के ऊपर है और यहाँ पे हम देखते हैं कि हमें किस तरह से जो है ट्रेड मिलता है, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा ऑप्शन प्रीमियम का चार्ट है फिन निफ्टी का, ठीक है, फिन निफ्टी का चार्ट है हमारा। और यहाँ पे हम देखते हैं कि जो फिन निफ्टी, अब दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं कि फिन निफ्टी बीस हज़ार तीन सौ पचास सी का हमारा चार्ट है। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमें किस तरह से ट्रेड मिला, ठीक है। मार्केट ओपन होती है यहाँ पे और उसके बाद मार्केट क्या होती है, साइडवेज होता है और हमारी जो है सेटअप की क्या होती है, मार्केट की प्राइस नीचे होती है। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके क्या होता है, मार्केट की प्राइस हमारी ब्लैक लाइन की जो moving average है उसके ऊपर आके क्लोजिंग देती है, एक रेड कैंडल मिलता है और हमारा दोनों Super Trend क्या है, रेड बन गया। उसके बाद हमारा क्या है, एमसीडी की लाइन भी क्या है, जीरो लाइन के ऊपर आ गई। तो अब यहाँ पे हमें क्या मिल सकता है, एक अच्छा खासा ट्रेड देखने को मिल सकता है। तो हमें एक रेड कैंडल मिली, सेटअप हमारा पूरा हो गया। रेड कैंडल का हाइप को हम मार्क कर लेंगे, थर्टी सिक्स का हमारा क्या होगा, स्टॉप लॉस थर्टी सिक्स के ऊपर हमें बाई करना है। स्टॉप लॉस हमारा क्या होगा, थर्टी थ्री का होगा और टारगेट हमें कितना लगाना है, टेन पॉइंट का। यहाँ का हमारा क्या होगा, टेन पॉइंट का हमें टारगेट लगा देना है, ठीक है। अब उसके बाद जैसे ही ये कैंडल अपसाइड में यहाँ पे क्लोजिंग दे देती है, क्लोजिंग देने के बाद आपको क्या करना है, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल वेट करना है, तीन कैंडल वेट करना है और अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके क्या करना है, थर्टी सिक्स पे लाके छोड़ देना है। अब मार्केट को आपको या तो टेन पॉइंट मिलेगा या फिर मार्केट क्या करेगी, आपके स्टॉप लॉस को हिट करेगी। यानी कि आपके ट्रेड लेने के बाद एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल के बाद आपको क्या करना है, अपना stop loss net to net में ट्रेल करना है। मार्केट को आपको अपना पैसा नहीं देना है। मार्केट को अगर प्रॉफिट देना होगा तो देगी, नहीं प्रॉफिट देना होगा तो आपको नेट टू नेट में निकलना है, ठीक। तो यहाँ पे हम देखते हैं फिर मार्केट हमारे दोनों Super Trend क्या होता है, ग्रीन बना रहता है। यहाँ पे एक Super Trend बीच में क्या बनता है, रेड बनता है। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर से मार्केट एक हाई मारती है और आपने यहाँ पे देखा क्या हुआ कि एक ही कैंडल ने यहाँ पे क्या किया, हमारी टेन पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग दे दी। अब आपको मार्केट ने टेन पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग दिया है, ग्रीन कैंडल है, आपको वेट करना। फिर से हमारी क्या बनी, ग्रीन कैंडल बनी। तो ये हमारे लिए अब क्या हो गया, बोनस मिल रहा है, ठीक है। यानी कि टेन पॉइंट का हमारा टारगेट होता है, लेकिन उसके बाद टेन पॉइंट के ऊपर अगर कोई कैंडल क्लोजिंग देती है यहाँ पे हमें अब क्या मिल रहा है, बोनस मिल रहा है, दीपावली बोनस हम बोल सकते हैं कि हमें यहाँ पे बोनस मिल रहा है, ठीक। मार्केट जितना भी देगी अब हमें सेटअप पे देखना है। फिर से रेड कैंडल मिली, अपनी स्टॉप लॉस को इसी रेड कैंडल के नीचे ट्रेल कर लेंगे, यानी कि 53 पे हमने ट्रेल कर दिया अपने स्टॉप लॉस को। फिर से ये ग्रीन कैंडल बना, फिर से ग्रीन कैंडल बना। तो अभी क्या करना है, फिर से हमें वेट करना है रेड कैंडल का। एक ये रेड कैंडल बनी और मार्केट कहाँ पे हाई मारती है, 75 का रेड कैंडल बना। रेड कैंडल के नीचे आपको क्या करना है, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है।
या फिर जब आपका ये Super Trend रेड बना तो आपको यहाँ पे क्या करना है, एग्जिट कर देना है। तो इस तरह से हम हमारा एग्जिट कहाँ पे हुआ, रेड कैंडल को लो, यानी कि 65, 64 के पास अपने स्टॉप लॉस को आप ट्रेल कर सकते हैं। जैसे ये रेड कैंडल का लो कितना है, लगभग 66, 67 का है, तो यहाँ पे आप एक दो पॉइंट और नीचे 64, 65 के पास अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर लेंगे और यहाँ पे क्या होगा, मार्केट आपको एक बड़ा प्रॉफिट देके गई। ठीक, अब आइए देखते हैं कि यहाँ पे हमें जो टारगेट मिला वो कितनी देर में मिला, लगभग 20 मिनट में। ठीक, मार्केट हमारा जो मार्केट trending था यहाँ पे क्या था, नौ बज के तैंतीस मिनट पे मार्केट trending होता है और कहाँ तक हाई मारता है, नौ बज के ये तिरपन मिनट हो जाता है, यानी कि बीस मिनट जो है कॉल साइड में मार्केट trending था। और उसके बाद आप देखते हैं कि टू मिनट के टाइम फ्रेम पे हमें क्या करना है, मार्केट को साइडवेज देखना है। फिर उसके बाद आपको क्या मिला, यहाँ पे नौ बज के चौवन मिनट था, तो फिर आपको यहाँ पे कोई सेटअप बना नहीं। ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कोई सेटअप फिर से दोबारा बना नहीं है। ये रेड कैंडल बना, रेड कैंडल का हाई ब्रेक नहीं हुआ। हमारा अगर ये पैराबोलिक सिंबल जो है अप साइड में है तो हमें ट्रेड नहीं लेना है। ठीक, यहाँ पे फिर कैंडल एक ने क्लोजिंग दिया दस बज के चालीस मिनट पे, तो दस बज के तीस मिनट तक हम वन मिनट का टाइम फ्रेम देखेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, टू मिनट के टाइम फ्रेम पे शिफ्ट हो जाना है। तो अब ये देखते हैं कि टू मिनट के टाइम फ्रेम पे मार्केट कितनी देर साइडवेज था या हमें कोई टारगेट मिला कि नहीं मिला ट्रेड। अब दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं कि मार्केट क्या करता है, नौ बज के तैंतीस मिनट से लेके एक हाई मारता है नौ बज के तिरपन मिनट। ठीक है, यानी कि बीस मिनट मार्केट क्या हुआ, ट्वेंटी मिनट मार्केट trending था कॉल साइड में, और मॉर्निंग में नौ बज के तैंतीस मिनट से लेके नौ बज के तिरपन मिनट तक मार्केट trending था। अब trending का मतलब क्या हुआ कि मार्केट trending कब होगा कॉल साइड में, जब मार्केट इसके ऊपर निकल के जाएगा या हमारे ट्वेंटी वन moving average के पास आके फिर से मार्केट चार पाँच कैंडल ग्रीन बनाएगा। मार्केट ने आपको टारगेट कितनी देर में दिया, आपने यहाँ थर्टी सिक्स के ऊपर बाई किया, मार्केट ने एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, आठ मिनट में आपको टारगेट दे दिया। ऑप्शन बायर को मार्केट ने क्या किया, आठ मिनट में टारगेट दे दिया, लगभग one is to three, one is to four का टारगेट यहाँ पे हमें दे दिया। ठीक है, हमारा स्टॉप लॉस कितना था, तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस था। हमारा टारगेट मार्केट ने कितना दिया, हम निकले हैं यहाँ पे थर्टी सिक्स के आसपास, यानी कि यहाँ पे हमें लगभग थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के आसपास हमारी बाइंग थी और सिक्सटी सिक्स के आसपास या सिक्सटी फाइव के आसपास हम निकले। तो यानी कि यहाँ पे मार्केट तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस और लगभग तीस पॉइंट हमें प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला। हमारा टारगेट क्या था, टेन पॉइंट का, लेकिन मार्केट की कैंडल ने क्या किया, टेन पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग दे दिया। तो हम वेट करेंगे, जब कोई रेड कैंडल बनेगा तो उसके लोग नीचे अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे। मार्केट अब यहाँ पे हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर देती है। अब हमारा Super Trend क्या हो गया, रेड बन गया। ठीक, अब यहाँ पे रेड बन गया, मार्केट की प्राइस यहाँ नीचे आती है। अब जब तक मार्केट 75 के ऊपर कोई कैंडल क्लोजिंग नहीं देता, ये हमारी जो moving average है जब तक इसके ऊपर नहीं जाएंगी तब तक मार्केट trending नहीं होगा। तो अब आप देख सकते हैं मार्केट साइडवेज होना शुरू हुआ नौ बज के पचपन मिनट से।
नौ बज के पचपन मिनट से यहाँ पे ये कैंडल क्लोजिंग देती है, रेड कैंडल बनता है। रेड कैंडल के हाई के ऊपर हम सिंबल लगा लेंगे, इसके ऊपर फिर मार्केट जाती नहीं है, ठीक है। फिर रेड कैंडल बना, रेड कैंडल का हाई ब्रेक नहीं होता है, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, बैक साइड की लाइन को हम डिलीट कर देंगे, ठीक। यहाँ पे भी कोई सेटअप बनता नहीं है, ठीक है। फिर से मार्केट एक बार trending होती है कहाँ पे, ये हमारी, ठीक। ये आपका रेड कैंडल बना, 76 के ऊपर बाई करना है और 76 का आपको बाई करना है, तो 76 के ऊपर आपको बाई करना है और आपका स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, 73, ठीक। ऑलमोस्ट 73 के पास आपका स्टॉप लॉस आ जाएगा। तो यहाँ से मार्केट क्या होता है, एक मिनट के लिए ऊपर जाती है और फिर ये आके आपके स्टॉप लॉस को हिट कर देती है। तो तीन पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाता है। फिर उसके बाद मार्केट क्या होती है, साइडवेज हो जाती है। यानी कि दोस्तों कॉपी और पेन लेके लिख लीजिए, फ्राइडे को मार्केट क्या थी, कॉल साइड में पाँच घंटे पैंतालीस मिनट में केवल बीस मिनट मार्केट trending थी। पुट साइड में पाँच घंटे पैंतालीस मिनट में केवल मार्केट टेन मिनट trending थी, यानी कि कुल मिला के तीस मिनट मार्केट trending थी। कॉल साइड और पुट साइड दोनों मिला के केवल तीस मिनट मार्केट trending थी फ्राइडे को, और बाकी का जो है पाँच घंटे पंद्रह मिनट मार्केट क्या थी, साइडवेज थी। तो ये सेटअप क्या करेगा, आपको बचा के रखेगा। टोटल हमें कितने ट्रेड मिले, टोटल हमें तीन ट्रेड मिले। तीन में से हमारा एक ट्रेड का ये स्टॉप लॉस गया, ठीक है, एक ट्रेड का हमारा स्टॉप लॉस गया, और हमारा हमने जो पुट साइड में ट्रेड लिया था वहाँ पे हमारा नेट टू नेट में हम एग्जिट हुए, और कॉल साइड में हमें क्या मिला, तीस पॉइंट का टारगेट मिला, तीस से पैंतीस पॉइंट हमें मिले। तो एक में हम नेट टू नेट में निकले, तीन पॉइंट का हमारा लॉस हुआ। अगर हमने थर्टी फाइव पॉइंट कैप्चर किया तो तीस point in the end of the day हम तीस पॉइंट अपने घर लेके आ पाए। तो इस तरह से हम दोस्तों आइडेंटिफाई कर सकते हैं सेटअप के माध्यम से कि मार्केट साइडवेज कितनी देर रहा, मार्केट जो है trending कितनी देर था। तो कुल मिला के हमने आपको दिखाया कि जो मार्केट साइडवेज था कॉल के चार्ट पे और पुट के चार्ट पे कितना पाँच घंटे पैंतालीस मिनट जो है मार्केट क्या थी, साइड पाँच घंटे पंद्रह मिनट मार्केट साइडवेज थी, दस मिनट जो है मार्केट जो है trending था कहाँ पे, पुट साइड के चार्ट पे, और बीस मिनट मार्केट trending था कहाँ पे, आपके कॉल साइड के चार्ट पे। तो इस तरह से दोस्तों हम एनालिसिस कर सकते हैं। और दोस्तों मेरा मोटिव ये है यूट्यूब पर वीडियो बनाने का, हमारे देश का प्रत्येक नागरिक शेयर मार्केट के विषय में जाने, शेयर मार्केट की बारीकियों को अच्छे से समझकर अगर हम और आप अपना पाँच सौ रुपये प्रति माह भी निफ्टी फिफ्टी की किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, आगे आने वाले समय में हमारे पास इतनी पूंजी हो जाएगी कि किसी भी बैंक से या किसी भी कंपनी से हमें लोन लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, हम अपने परिवार का पालन पोषण आसानी से कर सकते हैं।
अपने बच्चों की हायर एजुकेशन को भी हम आसानी से कर सकते हैं। अगर आप लोग इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जुड़ी जाइए, जहाँ पे मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से इन्वेस्टिंग की जाती है और किस तरह से जो है शेयर मार्केट को एक बिजनेस के रूप में लेके हम अपनी लाइफ में ग्रो कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day, thanks for the watching video, may God bless all of you.